त्योहारों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है और हर घर में खीर की रेसिपी तो ज़रूर बनाई जाती है। लक्ष्मी पूजन वाले दिन तो इसके बिना लक्ष्मी पूजन अधूरा है, ये बात सच है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा किस किस के घर में लक्ष्मी पूजन वाले दिन ये खीर बनाई जाती है। आज मैं कुछ खास तरह की बहुत ही अमेजिंग खीर की रेसिपी लेके आई हूँ, भुनी sevaiyan की खीर। हर घर में सेवैयाँ बनाई जाती है, अलग-अलग तरीक़ों से बनाई जाती है, लेकिन आज मैं कुछ खास ट्रिक्स लेके आई हूँ जिससे आपकी जो खीर बनेगी बहुत ही rabri dar और malaidar बनेगी। ये मैंने भुनी सेवैयाँ ली है, उससे पहले मैंने तीन चम्मच कढ़ाई में डाल दिया है घी। देसी घी यूज कीजिएगा जहाँ तक हो सके, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इसे लगातार हम चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे, भूनेंगे, या फिर ये कह लीजिए कि इसे जब तक भूनेंगे जब तक इसमें थोड़ी सी ऐसी खुशबू ना आने शुरू हो जाए। और मैं आपको दिखाती हूँ कि अभी जैसे हम भून रहे हैं ना, तो इसका कलर ऐसा हो जाना चाहिए। देखिए थोड़ा सा लाइट हो चुका है और ये अच्छे से थोड़ी सी फूल चुकी है। इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें एक लीटर दूध। हो सके तो आप उबला हुआ दूध ही लीजिएगा, मैंने पहले ही उबाल लिया था इसे ताकि आपकी टाइम की बचत हो सके। और इसे अब लगातार चलाते रहेंगे। यहाँ गैस का फ्लेम आप लो कर सकते हैं, अगर लो फ्लेम पे पकाएंगे तो थोड़ा सा इसे चला के छोड़ सकते हैं, और अगर आप मीडियम फ्लेम पे कर रहे हैं तो इसे आप लगातार चलाते रहिएगा। ये देखिए कुछ ही देर में आपको ऐसी कंसिस्टेंसी इसकी दिख जाएगी। और इसी स्टेज पे हम थोड़ा सा और काम कर लेते हैं इसको rabri dar और malaidar बनाने के लिए। वो क्या है ये देखिए, थोड़ा सा मैंने दूध लिया है कटोरी में और मैंने दो चम्मच भर के इसमें डाला है मिल्क पाउडर, जो हमारी खीर को बनाएगा बहुत ही malaidar और rabri dar, और साथ ही हमारी खीर में जो फ्लेवर आएगा ना बिल्कुल मावे स्टाइल आएगा। ये देखिए मैंने सारा ही दूध जो मिल्क पाउडर वाला था इसमें डाल दिया है। गैस का फ्लेम यहाँ लो ही रखेंगे और जब खीर हमारी इस तरह से हो जाए तो इसमें डालेंगे हम चार से पाँच चम्मच चीनी। चीनी अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आप मीठा खाना पसंद करते हैं। और ये देखिए बिल्कुल हाई फ्लेम पे अभी मैं इसको पका रही हूँ, कितनी rabri dar बन चुकी है, आप खुद देख लीजिएगा कितनी थिक बन चुकी है ये। और बिल्कुल गाय का दूध मैंने लिया था। कुछ ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करेंगे, आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। वैसे तो हर घर में sevaiyan की खीर बनाई जाती है, लेकिन इस बार मेरे तरीके से बना के देखना, इसी तरीके से इसे ऐसे भून के और मिल्क पाउडर डाल के आप खुद ये कहोगे कि इतनी अमेजिंग खीर हमने पहले कभी नहीं खाई। ये देखिए ऐसा होने के बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और आपको मैं सर्व करके दिखाती हूँ कितनी टेस्टी और कितनी मज़ेदार खीर बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। कई लोग बिना भुने ही सेवैयाँ को दूध में डाल देते हैं, बट उस खीर में वो टेस्ट नहीं आता जो भून के आता है। आप खुद ट्राई कीजिएगा, इतनी अमेजिंग और इतनी खुशबूदार खीर ये बनी है। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है तो आप इसमें इलायची भी डाल सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसे गार्निश कर दिया है सम ड्राई फ्रूट्स के साथ। और अगर आप लोगों को मेरी recipes पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ न्यू न्यू recipes आपके लिए डेली लाती रहती हूँ। Thank you so much for watching.